नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू को हाईकोर्ट ने 28 दिन की अंतरिम जमानत दे दी है। 9 सितंबर को स्किल डेवलपमेंट घोटाले में नायडू को सीआईडी ने नांदियाल से गिरफ्तार किया था। आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट की वकील सुनकारा कृष्णमूर्ति ने बताया कि नायडू को मेडिकल ग्राउंड पर राहत दी गई है। इधर सीआईडी ने नायडू के खिलाफ चौथा केस दर्ज किया है। ताजा मामला शराब दुकानों के लाइसेंस से जुड़ा है। नायडू पर आरोप है कि पिछली सरकार में उन्होंने गैरकानूनी शराब दुकानों को लाइसेंस दे दिया था। चंद्रबाबू के खिलाफ प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 के तहत केस दर्ज किया गया है। इस केस में चंद्रबाबू को आरोपी नंबर तीन बनाया गया है। इस तरह नायडू के खिलाफ सीआईडी चार अलग-अलग मामलों में केस दर्ज कर चुका है। स्किल डेवलपमेंट घोटाले में वह पहले से जुडिशियल कस्टडी में है। वहीं अंगालू केस और अमरावती रिंग रोड मामले में भी उनके खिलाफ जांच चल रही है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।